Question number eight, find which of the following numbers are primes. Question number eight का first eighty seven, second eighty nine, third sixty three, fourth ninety one. तो यहाँ पे चार नंबर दिया हुआ है, इन चारों में से कौन प्राइम नंबर है उसको यहाँ पे ढूंढना है। तो प्राइम नंबर वैसा नंबर होता है जिसका केवल दो फैक्टर होता है, वन और वह नंबर खुद। जैसे यहाँ पे एटी नाइन है प्राइम नंबर, क्योंकि इसका फैक्टर केवल दो फैक्टर है इसका, वन और एटी नाइन, क्योंकि एटी नाइन सिर्फ वन से डिविजिबल होगा और अपने आप से यानी एटी नाइन से, और किसी भी नंबर से एटी नाइन डिविजिबल नहीं होगा। तो एटी नाइन क्या हो गया, प्राइम नंबर। ये सब देखिए वन से तो डिविजिबल होगा ही, सिक्सटी थ्री से भी ये डिविजिबल होगा ही, बाकी और दूसरे नंबर से भी ये डिविजिबल होगा, जैसे सेवन से, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन जा नाइन से भी डिविजिबल होगा, ठीक है, ट्वेंटी वन से भी होगा। तो ये कंपोजिट नंबर है, जिसका फैक्टर दो से ज़्यादा हो उसको क्या कहते हैं, कंपोजिट नंबर। ये भी कंपोजिट नंबर है क्योंकि सेवन से डिविजिबल हो जा रहा है, थर्टीन से भी, ये थ्री से भी डिविजिबल हो जा रहा है, ट्वेंटी नाइन से भी, तो ये कंपोजिट नंबर है। सिर्फ यहाँ पे एटी नाइन ही है जो प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर का सिर्फ दो फैक्टर होता है, वन और वह नंबर खुद, और कंपोजिट नंबर का दो से ज़्यादा फैक्टर होता है। Question number nine, make a list of seven consecutive numbers none of which is prime. तो कह रहा है कि सेवन कॉन्सिक्यूटिव, कॉन्सिक्यूटिव मतलब लगातार, तो सेवन नंबर यानी सात लगातार नंबर ऐसा लिखना है जिसके जो प्राइम नंबर नहीं हो, यानी सात लगातार नम, लगातार नंबर ऐसा लिखना है जो कि कोई भी प्राइम नहीं हो। तो ऐसा नंबर होता है ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six. तो ये देखिए सेवन नंबर है, लगातार है, कॉन्सिक्यूटिव नंबर है ये। कॉन्सिक्यूटिव मतलब क्या होता है, लगातार। तो देखिए ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six, ये सब लगातार सेवन नंबर है जो कि प्राइम नंबर नहीं है, इसके बीच में कोई भी प्राइम नंबर नहीं है। ये सब क्या है, कंपोजिट नंबर है।
तो ये सातों नंबर क्या है, कंपोजिट नंबर है, एक भी इसमें प्राइम नंबर नहीं है। तो ये सात लगातार ऐसा नंबर है जो कि क्या है, कंपोजिट नंबर है, इसमें से एक भी प्राइम नंबर नहीं है। तो 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96। Question number 10, is there any counting number having no factor at all? Question number 10 का फर्स्ट कह रहा है कि ऐसा कोई काउंटिंग नंबर है जिसका कोई फैक्टर नहीं है, तो इसका आंसर होगा नो, क्योंकि ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जिसका कि कोई फैक्टर नहीं है। जैसे वन, वन का फैक्टर वन होगा, तो वन ही है जो सिर्फ उसका एक ही फैक्टर है वन, और ऐसा कोई नंबर नहीं है जिसका कि कोई फैक्टर ना हो, तो इसका आंसर होगा no. No there is any no counting number having no factor at all. Second, find all the numbers having exactly one factor. तो इसका आंसर होगा वन, क्योंकि वन ही ऐसा नंबर है जिसका सिर्फ वन फैक्टर है, क्योंकि वन, वन को, वन का फैक्टर क्या होगा, वन होगा, वन से ही ये डिविजिबल होगा, तो वन ही एक ऐसा नंबर है जिसका केवल वन ही फैक्टर है। तो कह रहा है find all the numbers having exactly one factor, तो ऐसा नंबर सिर्फ वन है जिसका केवल एक ही फैक्टर है। Third, find numbers between one and hundred having exactly three factors. तो वन एंड हंड्रेड के बीच में ऐसा नंबर यहाँ पे खोजना है जिसका केवल थ्री यानी तीन फैक्टर हो। तो ऐसा नंबर है, देखिए फोर, फोर का केवल थ्री फैक्टर है, वन टू और फोर। फोर किस किस से डिविजिबल होगा, वन से, टू से और फोर से, तो थ्री फैक्टर ही है सिर्फ फोर का, ठीक है। तो एक नंबर हो गया फोर। सेकेंड नंबर है नाइन, नाइन भी देखिए वन से डिविजिबल होगा, थ्री से होगा डिविजिबल और नाइन से डिविजिबल होगा, तो नाइन का भी सिर्फ तीन ही फैक्टर है। फिर उसके बाद हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का वन से डिविजिबल होगा, फाइव से डिविजिबल होगा और ट्वेंटी फाइव से। उसके बाद हो गया फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन वन से डिविजिबल होगा, सेवन से डिविजिबल होगा और फोर्टी नाइन से डिविजिबल होगा। तो ये सब का देखिए सिर्फ तीन ही फैक्टर है।
ठीक है, 4 का 3 ही फैक्टर है, 9 का भी तीन, तीन ही फैक्टर है, 25 का भी 3 ही फैक्टर है, 49 का भी 3 ही फैक्टर है। तो 4, 9, 25 और 49 इसका आंसर हो गया। तो आंसर लिख लेंगे 4, 9, 25 और 49। तो 4, 1 एंड 100 के बीच में सिर्फ 4 ही ऐसा नंबर है जिसका केवल 3 फैक्टर है, 4, 9, 25 और 49। तो 1 और 100 के बीच में 4, 9, 25 और 49, ये 4 ही ऐसा नंबर है जिसका केवल 3 ही फैक्टर है। तो कह रहा है find numbers between 1 and 100 having exactly 3 factors. तो इसका आंसर होगा 4, 9, 25, 49। Question number 11, what are composite numbers? Can a composite number be odd? If yes, write the smallest odd composite number. तो कंपोजिट नंबर किसको कहते हैं? तो इसका आंसर होगा numbers having more than 2 factors. Numbers having more than 2 factors are known as composite number. तो वैसा नंबर जिसका फैक्टर 2 से ज़्यादा हो उसको क्या कहते हैं? कंपोजिट नंबर कहते हैं। तो कह रहा था व्हाट आर कंपोजिट नंबर, तो इसका आंसर होगा numbers having more than 2 factors are known as composite numbers. अब कह रहा है कि can a composite number be odd, तो इसका आंसर होगा यस। कंपोजिट नंबर ऑड हो सकता है, तो इसका आंसर क्या होगा? यस होगा, क्योंकि 9 क्या है, तो if yes write the smallest odd composite number, तो इसका आंसर हो जाएगा 9। 9 जो है स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर है, क्योंकि 9 का फैक्टर 2 से ज़्यादा है। जैसे 9 जो है 3 से डिविजिबल हो जा रहा है, ठीक है, तो इसका फैक्टर 2 से ज़्यादा हो गया। जैसे 1 से 9 का फैक्टर कौन कौन होगा, देखिए 9 का फैक्टर होगा 1, 1 से 9 डिविजिबल हो जाएगा, और 3 से 9 डिविजिबल होगा, फिर 9 से भी 9 डिविजिबल होगा, तो 2 फैक्टर से ज़्यादा हो गया, तो ये क्या हो गया, कंपोजिट नंबर। तो 9 कंपोजिट नंबर है और ऑड नंबर भी है, क्योंकि ऑड नंबर कौन नंबर होता है? ऑड नंबर जो दो से डिवाइड ना हो, जैसे नाइन जो है दो से डिवाइड नहीं होता है तो ये ऑड नंबर हुआ। तो नाइन जो है स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर है, यानी सबसे छोटा ऑड कंपोजिट नंबर है नाइन। ऑड भी है, कंपोजिट नंबर भी है और सबसे छोटा है। तो पहला आंसर ये होगा, numbers having more than two factors are known as composite numbers. फिर कह रहा है can a composite number be odd, तो इसका आंसर यस लिखेंगे, हाँ कंपोजिट नंबर ऑड हो सकता है। स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर कह रहा है तो उसमें नाइन लिखेंगे।